हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैंने आपके लिए Current Affairs का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है इंपॉर्टेंट summit यानी महत्वपूर्ण सम्मेलन 2024, सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन को काफ़ी सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। फ्रेंड्स, से आप देख सकते हैं मैंने हर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा आपको, जैसे कोई भी संगठन उसकी शुरुआत कब हुई, उसका अगला आयोजन कब होगा, थीम क्या है। तो ये हर एग्जाम में यहाँ से एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो आप इस टॉपिक को तैयार कर लीजिए एग्जाम से पहले, काफ़ी यूजफुल रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी संगठन जैसे एससीओ संगठन हो गए उसको मैं ट्रिक के माध्यम से भी याद कराऊंगा। तो ये वीडियो बहुत यूजफुल रहने वाला है। इस वीडियो को देखने के बाद फ्रेंड्स आपका इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा और किसी अन्य सोर्स पर आपको डिपेंड रहने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है फ्रेंड्स। तो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल वीडियो रहने वाला है एग्जाम्स के लिए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में काफ़ी मेहनत लगती है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए फ्रेंड्स, और कमेंट में एक प्यारा सा फीडबैक जरूर दीजिएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इसमें थ्री स्टार मार्क कर लेना। 2025 में 18वां प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ होगा? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन डी, भुवनेश्वर। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में 18वां प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। आइए डिटेल में समझते हैं। 18वां प्रवासी भारतीय उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में आयोजित किया जाएगा। यह कार्यक्रम भारतीय प्रवासी समुदाय के योगदान को सम्मानित करता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? पहली बार इसका आयोजन सन 2003 में किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, पहले इसका आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता था, लेकिन 2015 से प्रवासी भारतीय दिवस हर दो साल में आयोजित किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, पिछला संस्करण जो है 2023 में इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था। प्रवासी भारतीय क्यों मनाते हैं ये? तो महात्मा गांधी जी 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आने की याद में ये मनाया जाता है। एक क्वेश्चन और बनता है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो ये भी आपको जरूर याद रखना है फ्रेंड्स, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड देखिए, हमने आपके लिए Current Affairs की एक special master PDF file current affairs की तैयार की है, जिसमें आपको 25 प्लस टॉपिक मिलेंगे। एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। जैसे मैं हर टॉपिक को पढ़ाता हूँ वैसे ही पीडीएफ में टॉपिक वाइज आपको मिलेगा। और इसमें आपको एक हज़ार ऑनलाइनर क्वेश्चन जनवरी से अक्टूबर तक का कंप्लीट आज तक का अपडेटेड पीडीएफ ये रहेगा, फ्री मिल रहा है। इसको आप लिंक के माध्यम से परचेज कर सकते हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। इसकी प्राइस मात्र उनचास रुपये, स्पेशल ऑफर है। और फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप व्हाट्सएप पर हमारे संपर्क कर सकते हैं मैसेज करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, ब्रिक्स shikhar sammelan 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रूस के कजान में ब्रिक्स shikhar sammelan 2024 का आयोजन किया गया। डिटेल में समझते हैं कौन सा संस्करण था ये, सोलहवां संस्करण था। इसका आयोजन 22 अक्टूबर से 24 अक्टूबर 2024 तक हुआ है। इसकी थीम क्या थी? न्याय संगत वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को मजबूत करना। देखिए, भारत की ओर से प्रतिनिधित्व कौन किया? तो भारत के प्रधानमंत्री सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया।
अगला कहाँ पर होगा? तो 2025 में ब्राज़ील में होगा। जो ब्रिक है दोस्तों, ये पहले चार देशों का समूह था जिसका नाम था ब्राज़ील, रूस, भारत, चाइना, यानी कि पहले ये ब्रिक था केवल, बी आर आई सी। फिर इसके बाद 2010 में दक्षिण अफ्रीका इसमें शामिल होने के बाद ये ब्रिक्स कहा जाने लगा, यानी कि इसमें एक एस और आ गया। तो इसको आप याद करने की बहुत आसान ट्रिक है इसकी, जिस, जिसका नाम है वैसी इसकी कंट्री भी है। बी से ब्राज़ील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। इसकी स्थापना हुई थी 2006 में और पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ था 2009 में रूस में हुआ था। तो फ्रेंड्स आपको ये भी जो है याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, चौबीसवां शंघाई सहयोग संगठन जिसको हम इंग्लिश में एससीओ कहते हैं, है बीजिंग चीन में। देखिए एससीओ को फुल फॉर्म होता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। मैंने आपके लिए फ्रेंड्स इस पूरे मेंबर्स जो हैं इनकी ट्रिक लेकर आया हूं, जिसकी ट्रिक है पिंकी ट्रक। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है शंघाई सहयोग संगठन की, ट्रिक के माध्यम से आपको याद कराऊंगा। इसमें 10 मेंबर है टोटल। देखिए पिंकी से आप याद रख सकते हैं, पी से पाकिस्तान, आई से इंडिया और एन से किर्गिस्तान, के से ईरान, आई से तजाकिस्तान। फिर आप ट्रक से याद रख सकते हैं, टी से रसिया, आर से उज्बेकिस्तान, बी आपको बेलारूस बस याद रखना होगा, बाकी सी से चाइना, के से कजाकिस्तान। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ट्रिक के माध्यम से आपको पूरे 10 मेंबर को याद करा दिया। इसमें क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसका आपको एक चीज़ जरूर याद रखना है, एससीओ को जो है ना फ्रेंड्स, म्यांमार जो है इसका सदस्य नहीं है। यही क्वेश्चन पूछा जाता है, इनमें से कौन सा देश एससीओ का मेंबर है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा म्यांमार जो है नहीं है, ठीक है। 10 मेंबर आपको पिंकी ट्रक से याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, 2024 में नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका में। 2024 का नाटो शिखर सम्मेलन अमेरिका में आयोजित किया गया। देखिए फ्रेंड्स, नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन 9 से 11 जुलाई तक वाशिंगटन डीसी यूएसए में किया गया। तो यूएसए की राजधानी वाशिंगटन डीसी में किया गया। नाटो की बात हो रही तो नाटो का मुख्यालय है ब्रसेल्स बेल्जियम में। नाटो की स्थापना हुई थी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। नाटो के सदस्य देश टोटल 32, जिसमें से 30 यूरोपीय और 2 उत्तरी अमेरिका के हैं। नाटो के वर्तमान प्रमुख है मार्क रूटे। नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने हर क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट और पूरे फैक्ट कवर करने की कोशिश की। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, लगता है कि अच्छा कंटेंट है, तो वीडियो लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ट्रिक और क्लास कैसा लग रहा है। अगला क्वेश्चन है, पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में आप 5 स्टार मार्क कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है इटली। इटली में पचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। देखिए आप ये फोटो से आपको याद आ गया होगा, ये काफ़ी चर्चा में था।
देखिए फ्रेंड, जी सेवन शिखर सम्मेलन 13 से 15 जून 2024 तक इटली के अपुलिया शहर में इसका आयोजन किया गया था। भारत की तरफ से भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसमें भाग लिया था। देखिए फ्रेंड, जो जी सेवन शिखर सम्मेलन है, जो जी सेवन जो ग्रुप कंट्रीज हैं उनको मैं याद करने की ट्रिक आपको बताता हूँ। ट्रिक याद करने के लिए आपको क्या याद रखना है, जूस विथ जी एफ, ठीक है। देखिए जूस से आप याद रख सकते हैं, जे से जापान, यू से यू से, आई से इटली, सी से कनाडा और फिर देखिए यहाँ पर ई से इंग्लैंड। विथ यहाँ पर साइलेंट रहेगा। फिर जी एफ से आप जी से जर्मनी याद रख सकते हैं, एफ से फ्रांस, ठीक है। इसमें इंडिया जो है जी सेवन का सदस्य नहीं है। जी सेवन की स्थापना हुई थी 1975 में। तो यहाँ पर मैंने ट्रिक के माध्यम से आपको पूरे जो है सेवन जो यहाँ के कंट्री हैं, मेंबर हैं, वो याद करा दिया। अगला क्वेश्चन है, एक सौ बारहवां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड में। एक सौ बारहवां अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन का आयोजन स्विट्जरलैंड में किया गया। देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघ की यहाँ पर बात हो रही है, तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। सदस्य देश है वन एट्टी सेवन, स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। देखिए आईएलओ का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम इंग्लिश में आईएलओ कहते हैं शॉर्टकट में। अगला क्वेश्चन है, third voice of the global south summit यानी वी ओ जी एस एस का आयोजन कहाँ हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अपने भारत में। अपने भारत में third voice of the global south summit, जिसका फुल फॉर्म होता है global south summit. Third voice of global south summit का आयोजन भारत में हुआ है। इसकी थीम थी an empowered global south for sustainable future. तो थीम भी जरूर याद रखिएगा। देखिए शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत ने की थी, इसमें 123 देशों के नेता और मंत्री शामिल थे। अगला प्रश्न है, चौवालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन 2024 में कहाँ किया गया? एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है लाओस में। चौवालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन 2024 में लाओस वियतनाम में किया गया। चौवालीसवां और पैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन संबंधित शिखर सम्मेलन लाओस के वियतनाम में हुए। इसकी थीम थी, देखिए थीम क्या थी इसकी friends, enhancing connectivity and reliance, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए आसियान की स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है। आसियान का फुल फॉर्म होता है association of South East Asian nation. अब आसियान के जितने भी मेंबर हैं फ्रेंड्स, वो मैं आपको ट्रिक के माध्यम से याद कराऊंगा। देखिए ट्रिक क्या है इसके लिए, टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, ठीक है, ऑफ यहाँ पर साइलेंट रहेगा। देखिए टीवी से टी से थाईलैंड, वी से वियतनाम, फिर क्लिप से सी से कंबोडिया, एल से लाओस, आई से इंडोनेशिया, पी से फिलीपींस, एमबीबीएस से एम से मलेशिया, बी से बर्मा या म्यांमार और बी से ब्रुनेई, एस से सिंगापुर। यहाँ पर ऑफ जो है साइलेंट था। टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, इस लाइन को आप याद रखिए, आपको आसियान देश के जो है पूरे मेंबर याद हो गए होंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ट्रिक पसंद आ रही होगी। ट्रिक कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में आयोजित सतहत्तरवें वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की थीम क्या थी?
राइट आंसर है option A, all for health, health for all, ये इसकी थीम थी। देखिए, सतहत्तरवां विश्व स्वास्थ्य सभा 27 से 1 जून 2024 तक जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित किया गया। इस दौरान वैश्विक स्वास्थ्य के साथ साथ भविष्य में कोरोना जैसी महामारी से कैसा बचा जाए, इस पर भी चर्चा की गई। <clears throat> अगला प्रश्न है, बॉन जलवायु सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, जर्मनी में। बॉन जलवायु सम्मेलन 2024 का आयोजन जर्मनी में किया गया। ये 3 से 13 जून 2024 तक विश्व कन्वेंशन सेंटर बॉन में आयोजित किया गया जर्मनी में। अगला प्रश्न, ग्लोबल इंडिया एआई summit 2024 का आयोजन किस मंत्रालय द्वारा किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा ग्लोबल इंडिया एआई summit 2024 का आयोजन किया गया। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा 3 जुलाई से 4 जुलाई तक दिल्ली में दो दिवसीय ग्लोबल इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न, AI good for AI for good global summit 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए, स्विट्जरलैंड में। AI for good global summit 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? स्विट्जरलैंड में। हाल ही में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में AI for good global summit 2024 का आयोजन किया गया। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया था दूरसंचार अपर सचिव श्री नीरज वर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर ने छियालीसवीं विश्व धरोहर समिति बैठक की मेजबानी की? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली में। तो नई दिल्ली में छियालीसवीं विश्व धरोहर समिति की बैठक हुई है। देखिए, विश्व धरोहर समिति छियालीसवां सत्र 21 से 30 जुलाई 2024 तक आयोजित किया गया। यह पहली बार है कि विश्व धरोहर समिति की बैठक भारत में आयोजित की गई। फ्रेंड देखिए, जितने भी क्वेश्चन लगभग मैं इसमें 40 प्लस क्वेश्चन आपको कराऊंगा, इसमें 30 ऐसे क्वेश्चन हो गए फ्रेंड जो एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को आप स्किप मत करिएगा और आप इस वीडियो को जरूर तैयार कर लीजिए एग्जाम से पहले। अगला क्वेश्चन है हमारा, global textile expo Bharat Tex 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, नई दिल्ली में। नई दिल्ली में global textile expo Bharat Tex 2024 का आयोजन किया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। मोदी जी ने 26 फरवरी को नई दिल्ली में global textile expo Bharat Tex का उद्घाटन किया। इसका आयोजन कपड़ा मंत्रालय द्वारा किया गया। इस एक्सपो में 100 से अधिक देशों ने भाग लिया। अगला प्रश्न है, नौवां रायसीना डायलॉग 2024 की थीम क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, नौवां रायसीना डायलॉग की थीम है चतुरंगना कॉन्फ्लिक्ट कॉन्टेस्ट कॉपरेट क्रिएट।
रायसीना डायलॉग का नौवां संस्करण 21 से 23 फरवरी 2024 तक नई दिल्ली में आयोजित किया गया। इस सम्मेलन में 100 से ज़्यादा देशों के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। इसकी थीम क्या थी? चतुरंग, संघर्ष, प्रतियोगिता, सहयोग और सृजन। फ्रेंड देखिए, जितने भी सम्मेलन हैं उनकी थीम याद रखिए, उसका आयोजन कहाँ हुआ है जरूर याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, भारत आईओआरए क्रूज पर्यटन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन डी, नई दिल्ली में। नई दिल्ली में भारत आईओआरए क्रूज पर्यटन सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य है आईओआरए यानी कि इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के भीतर क्रूज, तटीय और समुद्री पर्यटन की क्षमता को अधिकतम करने के लिए सहयोग, ज्ञान साझाकरण और राजनीतिक साझेदारी को बढ़ावा देना। देखिए, आईओआरए का फुल फॉर्म होता है इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच सीमा शुल्क के संयुक्त समूह की बैठक लेह में आयोजित हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए भूटान। भारत और भूटान के बीच सीमा शुल्क के संयुक्त बैठक की बैठक लेह में आयोजित हुई है। डिटेल में समझते हैं। भारत और भूटान के बीच पांचवी जे जी सी बैठक 6 से 7 मई 2024 को लेह लद्दाख में आयोजित की गई। ये बैठकें भूमि सीमाओं पर कनेक्टिविटी बढ़ाने और व्यापार बुनियादी ढांचे को विकसित करने के महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, नई दिल्ली में। ग्लोबल इंडिया एआई शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ग्लोबल इंडिया एआई समिति का आयोजन 3 और 4 जुलाई 2024 को नई दिल्ली में भारत में किया गया। शिखर सम्मेलन एआई पारिस्थितिकी तंत्र के प्रमुख स्तंभों पर केंद्रित था। अगला प्रश्न है, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में किस देश को अतिथि देश घोषित किया गया था? गेस्ट कंट्री किसे घोषित किया गया था? राइट आंसर है अपने देश भारत को विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में गेस्ट कंट्री यानी अतिथि देश घोषित किया गया था। विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 का ग्यारहवां संस्करण 12 से 14 फरवरी तक संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया गया। इसमें गेस्ट कंट्री थे भारत, तुर्की और कतर। अगला प्रश्न है, चौवनवां विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक में भारत द्वारा कौन सा गठबंधन लॉन्च किया गया? राइट आंसर है option C, global good alliance equity for equality. ये जो है विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक में ये गठबंधन लॉन्च किया गया। विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं बैठक 15 से 19 जनवरी तक स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित की गई। इसका विषय था विश्वास का पुनर्निर्माण, इंग्लिश में रीबिल्डिंग ट्रस्ट। इसका आयोजन हुआ है स्विट्जरलैंड के दावोस में।
अगला प्रश्न है, विश्व का पहला world audio visual entertainment summit का आयोजन किस देश में किया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अपने भारत में विश्व का पहला world audio visual entertainment summit का आयोजन भारत में किया जाएगा। तो विश्व दृश्य श्रव्य मनोरंजन शिखर सम्मेलन 20 से 24 नवंबर 2024 तक गोवा राज्य में आयोजित किया जाएगा। कहां पर आयोजित किया जाएगा? यह गोवा में। अगला प्रश्न है, किस हवाई अड्डे पर विंग्स इंडिया 2024 अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन आयोजित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन सी, बेगमपेट बेगमपेट हवाई अड्डा में। बेगमपेट हवाई अड्डा में विंग्स इंडिया 2024 अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन आयोजित किया गया। इसका आयोजन स्थल था बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद में। यह अठारह से इक्कीस जनवरी 2024 तक आयोजित किया गया। इसका आयोजन नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण और भारतीय वाणिज्य उद्योग महासंघ के सहयोग से हुआ है। अगला प्रश्न है, सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा उत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी, नासिक में। नासिक में सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा उत्सव 2024 का आयोजन किया गया। प्रधानमंत्री मोदी जी ने 12 जनवरी को महाराष्ट्र के नासिक में सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 से 16 जनवरी तक आयोजित किया गया। इसका आयोजन युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में कर्नाटक के बेंगलुरु में विश्व कॉफी सम्मेलन के किस संस्करण का आयोजन किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन सी, फिफ्थ। तो वर्ष 2023 के कर्नाटक बेंगलुरु में स्थित विश्व कॉफी सम्मेलन का पांचवा संस्करण का आयोजन किया गया। डिटेल में समझते हैं, पांचवां विश्व कॉफी सम्मेलन 25 से 28 सितंबर 2023 तक कर्नाटक के बेंगलुरु में आयोजित किया गया। यह पहली बार था जब किसी एशियाई देश में विश्व कॉफी सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसमें टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना को पांचवें विश्व कॉफी सम्मेलन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। अगला प्रश्न, विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, नीदरलैंड में। विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन नीदरलैंड में किया गया। विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 नीदरलैंड में 13 से 15 मई तक आयोजित किया गया। इसका उद्देश्य था स्वच्छ ऊर्जा के रूप में हाइड्रोजन को बढ़ावा देना। अगला प्रश्न है, पहला वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, ब्रिटेन में। पहला वैश्विक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया है? ब्रिटेन में। डिटेल में समझते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेफ्टी समिति 2023 1 और 2 नवंबर 2023 को बकिंघमशायर यूके में शुरू हुआ है। इस सम्मेलन में UK, US, France, Indonesia, Kenya, Saudi Arab, Korea सहित कई देशों ने भाग लिया।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, और ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी युगांडा में। युगांडा में जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन 20 से 22 जनवरी 2024 तक कंपाला युगांडा में किया गया। देखिए फ्रेंड्स, यह 134 विकासशील देशों का गठबंधन है जो अपने सदस्यों के सामूहिक आर्थिक हितों को बढ़ावा देने के लिए काम करता है। देखिए जी सेवेंटी सेवन की स्थापना हुई थी 15 जून उन्नीस सौ चौंसठ को। इसका मुख्यालय है जनेवा में। अगला प्रश्न, अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया, इसकी थीम क्या थी? ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए फाइव स्टार मार्क कर लेना। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जो कि भारत में आयोजित किया गया था, इसकी थीम थी। इसका विषय था वसुधैव कुटुंबकम, जिसका अर्थ होता है एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। उन्नीसवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 ब्राज़ील में आयोजित किया जाएगा। तो जो अभी आयोजित किया जाएगा 2024 वाला ब्राज़ील में होगा। देखिए फ्रेंड्स, जो जी ट्वेंटी इसकी स्थापना हुई थी 1999 में और पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2008 में अमेरिका में हुआ था। अभी हाल ही में एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था, पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? अमेरिका में 2008 में। अगला क्वेश्चन है, सातवां इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस 2024 निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन सी पर्थ में। पर्थ में सातवां इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस 2024 का आयोजन किया गया। देखिए, सातवां हिंद महासागर सम्मेलन 2024 9 से 10 फरवरी तक ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में आयोजित किया गया। इसमें भारत की ओर से किसने भाग लिया था? तो भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने इसमें भाग लिया था। अगला प्रश्न है, इक्यावनवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन किस देश में किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी ऑस्ट्रिया में। ऑस्ट्रिया में इक्यावन नाइन्टी वन इंटरपोल महासभा का आयोजन किया गया। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में इक्यावनवीं इंटरपोल महासभा का आयोजन किया गया। संगठन की सौवीं वर्षगांठ 2023 में है। महासभा ने दुनिया भर के वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने भाग लिया और अंतर्राष्ट्रीय संगठित अपराध तथा वर्तमान में उभरते खतरों की चर्चा की। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी गुजरात में। गुजरात में विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा पहला पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। शिखर सम्मेलन का उद्घाटन विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम घेब्रेयसस ने किया। इसका प्राथमिक लक्ष्य है सभी के लिए स्वास्थ्य और कल्याण सुनिश्चित करना।
अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवां सत्र का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए, न्यूयॉर्क अमेरिका में संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवें सत्र का आयोजन किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवां सत्र अमेरिका के न्यूयॉर्क में आयोजित किया गया। यह सत्र 18 सितंबर से 26 सितंबर तक आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है, किस राज्य में नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन डी, हरियाणा में। हरियाणा में नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया। तो भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का नौवां संस्करण 17 से 20 जनवरी 2024 तक फरीदाबाद हरियाणा में आयोजित किया गया। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है, मार्च 2024 में शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। नई दिल्ली में शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम का चौथा संस्करण आयोजित किया गया था। देखिए, एससीओ स्टार्टअप फोरम का चौथा संस्करण नई दिल्ली में आयोजित किया गया। इसका उद्देश्य था एससीओ सदस्य देशों में स्टार्टअप को बढ़ावा देना। अगला क्वेश्चन है, क्वाड shikhar सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन डी, संयुक्त राज्य अमेरिका में। संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए में क्वाड shikhar सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। क्वाड चार देशों का एक समूह है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, भारत, अमेरिका और जापान शामिल हैं। क्वाड चार देशों का एक अनौपचारिक मंच है। इसका उद्देश्य है हिंद प्रशांत क्षेत्र के किसी भी बाहरी शक्ति के प्रभाव से मुक्त रखने के लिए नई नई रणनीति बनाना। अगला क्वेश्चन है, world economic forum annual meeting 2024 की थीम क्या है? राइट आंसर है option D, rebuilding trust. Rebuilding trust world economic forum annual meeting 2024 की थीम है। तो विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक 15 से 19 जनवरी 2024 स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित की गई। इसका विषय है विश्वास का पुनर्निर्माण। अगला question, global partnership artificial intelligence 2023 शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए, सार्वजनिक क्षेत्र के अनुप्रयोगों में उत्तरदायी एआई को आगे बढ़ाना। इसका आयोजन 12 से 14 सितंबर दिल्ली में किया गया था। अगला क्वेश्चन, किस देश ने नौवां पी ट्वेंटी यानी पार्लियामेंट ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? राइट आंसर है अपना देश भारत। भारत ने नौवां पी ट्वेंटी यानी पार्लियामेंट ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। अगला प्रश्न, वर्ल्ड रोबोट कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी, बीजिंग चीन में। बीजिंग चीन में वर्ल्ड रोबोट कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन किया गया। विश्व रोबोट सम्मेलन 2023 का आयोजन अगस्त 2023 में चीन की राजधानी बीजिंग में किया गया। विश्व रोबोट सम्मेलन 2023 में 160 से अधिक घरेलू और विदेशी देशों के लगभग 600 रोबोट प्रदर्शित किए गए। अगला क्वेश्चन, कॉप 28 सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया?
राइट आंसर है ऑप्शन बी, संयुक्त अरब अमीरात में कॉप 28 सम्मेलन आयोजित किया गया। कॉप 28 का आयोजन 28 नवंबर से 12 दिसंबर तक संयुक्त अरब अमीरात में किया गया। तो देखिए फ्रेंड्स, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 नवंबर से दो दिनों तक विश्व जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में भाग लिया। अगला है, नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन सी, इंदौर में। नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्फ्रेंस का आयोजन इंदौर में किया गया। सितंबर 2023 में मध्य प्रदेश के इंदौर में राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी सम्मेलन का आयोजन किया गया। यह सम्मेलन केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। आगे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने 48 क्वेश्चन आपको कंप्लीट करा दिए। वीडियो में आगे आपके लिए टेस्ट का क्वेश्चन भी है, उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारी Current Affairs की मास्टर पीडीएफ जनवरी से अक्टूबर तक की कंप्लीट अपडेटेड, जैसा मैं डिटेल में फोटो ट्रिक के साथ में पढ़ाता हूँ वैसे ही इस पूरे पीडीएफ में आपको मिलेगा। कंप्लीट पीडीएफ रहेगी, लगभग इसमें मैं 30 टॉपिक अभी ऐड करवा दूंगा। ये कंप्लीट पीडीएफ है फ्रेंड्स, इसमें Current Affairs का एक हज़ार ऑनलाइन क्वेश्चन आपको अपडेटेड फ्री में मिलेगा। इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इसकी कीमत उनचास रुपये। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से क्लिक करिए और ईमेल आईडी ध्यान से डालिएगा। ईमेल आईडी पर आपको पीडीएफ फाइल अटैच रहेगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। हमारा नंबर है seven zero six seven five six seven zero two four पर। फ्रेंड्स, आपके लिए टेस्ट का क्वेश्चन है, ब्रिक्स सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हुआ है, इसका आंसर आपको बताना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप हमारा जीके का ऑनलाइनर भी खरीद सकते हैं, साइंस की पीडीएफ, Static GK का पीडीएफ और English medium स्टूडेंट्स के लिए फ्रेंड्स हमने एक अलग चैनल बनाया है द सक्सेस इंस्टीट्यूट, इसको जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आपको English medium में कंटेंट मिलेगा। और जो है फ्रेंड्स, आप हमारा साइंस का पीडीएफ जरूर पढ़िएगा, 5000 क्वेश्चंस का ऑल एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो लगता है कि मैंने मेहनत की है, कंटेंट में क्वालिटी है, तो प्लीज़ प्लीज़ जरूर लाइक करिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए। और अगर आपको लगा हो सेशन अच्छा है, यूज़फुल है आपके लिए, प्लीज़ एक फीडबैक जरूर दीजिए कि आपको कैसा लगा। मैं आप सभी के कमेंट रीड करता हूँ और कमेंट जरूर करिएगा। Thank you so much friends.